हेलो दोस्तों, मैं हूं पंकज और आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल SabJob के अंदर। हमारा ये वीडियो होने वाला है उपराष्ट्रपति के बारे में, उनके कार्य, उनके चुनाव, उनकी योग्यता और उनकी शक्तियाँ व कार्य आज हम इन सब में पढ़ने वाले हैं। तो भारत के उपराष्ट्रपति को पढ़ने से पहले हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन जरूर आने चाहिए कि उनकी क्या योग्यताएं होती हैं, उनका कार्यकाल क्या होता है, उनके पास शक्तियाँ क्या-क्या होती हैं और उनको शपथ कौन-कौन दिलवाता है, इन सभी बात इन और कैसे उनका चुनाव होता है, इन सब की जो इन सब का आइडिया है वो हमारे दिमाग में आना चाहिए। यदि ये आइडिया हमारे दिमाग में, क्वेश्चन हमारे दिमाग में आते हैं तो हमें इनका आंसर अपने आप मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये रैपिड रिविजन। तो भारतीय भारत का जो उपराष्ट्रपति है उसकी बात कर लेते हैं। देश का दूसरा सर्वोच्च पद जो देश का होता है वो भारत के राष्ट्रपति का होता है। अब ये कर, इसी क्रम में है ना, इसी क्रम में पहले पे राष्ट्रपति का पद आता है और उपराष्ट्रपति जो भारत का होता है वो अमेरिका का जो उपराष्ट्रपति होता है उसके समान ही होता है। अब इनके चुनाव की बात कर लेते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है? तो उपराष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है, यानी कि गुप्त मतदान से होता है। बताते हैं आपको कि संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्यों का द्वारा गठित निर्वाचन मंडल द्वारा उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा गुप्त मतदान होता है। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल से दो बातों में भिन्न होता है। उनकी बात कर लेते हैं हम कैसे कैसे। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में संसद के निर्वाचित और मनोनीत दोनों प्रकार के सदस्य होते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये चीज़, ठीक है। जबकि राष्ट्रपति के चुनाव में केवल निर्वाचित सदस्य ही भाग लेते हैं, मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते। पिछले वाले वीडियो में भी मैंने बताया है। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में राज्यों और संघीय क्षेत्र की विधानसभाओं के सदस्य नहीं होते, जबकि राष्ट्रपति के निर्वाचन में इनके निर्वाचित सदस्य भाग ले सकते हैं। बात कर लेते हैं अगला उपराष्ट्रपति के कार्यकाल की। उपराष्ट्रपति का कार्यकाल है वो पद ग्रहण करने से पाँच वर्ष तक का होता है। सामान्यतः हम पाँचवीं छठी क्लास से ये चीज़ पढ़ते आ रहे हैं। अपना त्यागपत्र वो राष्ट्रपति को देते हैं और यदि कार्यकाल समाप्त होने से पहले राज्यसभा के कुल सदस्य हैं वो अपना बहुमत पारित करके और लोकसभा से भी इसको स्वीकार कर लेते हैं तो उनको पद से हटा सकते हैं। उपराष्ट्रपति अपने पद पर तब तक ही आसीन रहेगा जब तक कि उनका उत्तराधिकारी पद ग्रहण ना कर ले, ठीक है। उपराष्ट्रपति चुनाव से संबंधित सभी विवादों की जांच, निर्णय और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किया जाता है, ठीक है। अब इनके बात कर लेते हैं कार्य और शक्तियों के बारे में। राज्यसभा का पदेन सभापति जिसको कहते हैं वो भारत का उपराष्ट्रपति होता है। राज्यसभा मतलब उच्च सदन की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं। इस संदर्भ में उसकी शक्तियाँ व कार्य लोकसभा अध्यक्ष की भांति ही रहता है। और दूसरा बता दूं कि अमेरिका के राष्ट्रपति के उपराष्ट्रपति होता है उसके भांति ही भारत के उपराष्ट्रपति का कार्य होता है। और वहीं पे बता दूं अमेरिका का जो उपराष्ट्रपति होता है वो वहाँ का सीनेट का भी यानी कि उच्च सदन का सभापति होता है और इंडिया का भी उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है। अब किसी विधेयक का प्रस्ताव के पक्ष विपक्ष में मत होता ना, तो वो मत के बारे में बात कर लेते हैं। अब कोई विधेयक पास हो रहा है, मान लो कि पक्ष में भी बराबर वोट पड़े हैं और विपक्ष में भी बराबर वोट पड़े हैं, तो क्या करता है उपराष्ट्रपति अपने निर्णायक मत का प्रयोग कर सकता है।
दूसरा, अब किसी कारण से जब भी राष्ट्रपति का पद है वो रिक्त हो जाता है या फिर राष्ट्रपति असमर्थ हो जाता है कार्य करने में, तो उपराष्ट्रपति है वो राष्ट्रपति का पद पर कार्य करेगा और कार्य उस समय तक करेगा जब तक राष्ट्रपति अपना पद ग्रहण ना कर ले। जिस काल में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति पद पर कार्य करेगा तो वही उपलब्धियां और वही वेतन भत्ते राष्ट्रपति के समान ही उपराष्ट्रपति को मिलेंगे। अब दूसरी जो इंपॉर्टेंट एक थोड़ी सी बात है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? यदि आपको पता है तो कमेंट में मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज के लिए सिर्फ इतना ही, धन्यवाद।